वो अश्ट धातू की मूर्ती थी अपूर में 5-6 साल पहले एक बार कुछ अपरचीत लोग आई पर सटा दिये थे और एक जोने की तलवा टाइप का था वो भी सटा दिये इसके बाद ये अपना जो है बीच बचा हला सोर की इसके बाद ये लोग भाग का रोणों की मुर्तियां रही होंगी जब बती जलाने के लिए तो हमको गेट में बंद कर रखे थे लोग दर्वाजा बंद था मैं बाहर नहीं निकल पाई जब चार बजे लोग आए नहा धो करके यहां फुजा उजा करने के लिए तो मैं आवाज दिये तो लोगेट खुले हम बाहर आई तब जब मंदिर खोला गया तो वहां ताला टूटा मिला और जब मंदिर में घूसा गया तो हां ठाकुर जी हमारे गायव 6 मूर्ति हमारी गायव हो गई राम लच्मन सीता हन्मान जी की और दो राम लला की एक राम जान की मंदिर है जिस पर साध्वी बंदेवी नाम की एक महला खुजारी के रूप में रहती है इनके द्वारा सुबह आउगत कराया गया कि इनके मंदिर से पिल 6 मूर्तियां जिसमें 3 बड़ी मूर्तियां थी 3 छोटी छोटी मूर्तियां लगबग 6 इंच की और 3 मूर्तियां 9 इंच के आस पास की थी रात में अग्याद चोरों द्वारा चोड़ी कर ली गई है सुचना पर मौकर पर दिविन अस्तर के अधिकारियों द्वारा बची हुई है और बताया यह गया है कि जो बची हुई मूर्ति है इसी तरह की अन्य मूर्तियां थी लेकिन बची हुई मूर्ति पीतल की है और अन्य मूर्तियों के बारे में इनका कहना है कि संभवता अश्टभात की थी प्रकरण में अल्योग पंजिक करके च्छानवीन नहीं है भी तरह बेदाने का रहा है